हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का यूपी बोर्ड के द्वारा जो चित्रकला का पेपर वायरल किया गया है, इस पेपर को यहाँ पे इसका पूरा हल देखेंगे और आपको सभी प्रश्नों के बारे में आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, आपसे बस सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप इस प्रश्न पत्र का पूरा हल जरूर देखें, इसी में से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको क्या है कि समय आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का मिलेगा, जिसमें पूर्णांक सत्तर नंबर का होगा। देखिए, पंद्रह मिनट परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। आपको निर्देश ये है पहला कि अपना अनुक्रमांक दिए गए ड्राइंग शीट के कवर पेज पर स्पष्ट अंकों एवं शब्दों में लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक की हस्ताक्षर युक्त मुहर प्रत्येक पत्र पर लगवा कर कक्ष निरीक्षक से भी पृष्ठों पर हस्ता स्पष्ट हस्ताक्षर भी कराइए। ठीक है, ये निर्देश है। देखिए, दूसरा है कि प्रश्न पत्र आपका क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त है। तीनों खंडों को हल करना भी अनिवार्य है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा जानना जरूरी है पेपर से पहले। खंड क में क्या है फ्रेंड्स, इस खंड में आलेखन कला और प्राविधिक कला के प्रत्येक बीस बहुविकल्पी प्रश्न हो गए। ठीक है, जिसमें से किसी एक के बीस बहुविकल्पी प्रश्नों को उत्तर देना है। फ्रेंड्स, आपको आलेखन कला में से या प्राविधिक कला, इन दोनों में से जिसका आप चुने होंगे उसी का आंसर आपको देना होगा। ठीक है, देखिए अगला क्या है आपका निर्देश, आपके द्वारा जो आलेखन कला प्राविधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया है उसे ही ओ एम आर सीट पर आप अवश्य अंकित करें। देखिए फ्रेंड्स, आप आलेखन कला पढ़े होंगे या प्राविधिक, इन दोनों में से जो आप चयन किए होंगे उसी का ही आपको एम आर सीट पे आंसर देना है। हम दोनों का आलेखन कला प्राविधिक कला दोनों का आंसर आपको यहाँ पे बता देंगे। चलिए फ्रेंड्स, आपको प्रश्न बताते हैं और दिखाते हैं कि प्रश्न क्या है। देखिए, आलेखन कला पहले देखते हैं, फिर इसके बाद आपको प्राविधिक कला के जितने भी प्रश्न हैं, बीस बहुविकल्पी प्रश्न हैं, सभी को दिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला कि निम्नलिखित प्रत्येक बहुविकल्पीय के चार विकल्प में से एक सही उत्तर है चुनिए। देखिए इसमें आपके क्या है कि पहला प्रश्न है कि मुख्य रंग कितने हैं। पहला प्रश्न है इसमें से तीन, दो, पाँच या सात। तो फ्रेंड्स, जो मुख्य रंग होता है आपका तीन होता है, तो इसका सही जवाब होगा क। फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना और निवेदन करते हैं कि इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं आप जरूर इस सभी प्रश्नों को एक दो बार जरूर देख लीजिएगा, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में सभी प्रश्न बनेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का है कि इनमें शीतल रंग कौन सा है, अर्थात ठंडा रंग कौन सा है, हरा, लाल, नारंगी या पीला। तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा आपका हरा। हरा जो रंग होता है आपका एक शीतल रंग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा रंग गर्म है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए ऑप्शन है लाल, नीला, हरा या धानी। तो फ्रेंड्स जो लाल रंग होता है आपका एक गर्म रंग होता है और यहाँ पे आपका हरा जो होता है एक ठंडा रंग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आपका अगला सवाल है चौथे नंबर का कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है आठ, सात, छः या पाँच। तो फ्रेंड्स जो ओस्टवाल्ड होता है इसमें आपका टोटल आठ रंग होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा आपका क। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में द्वितीय रंग कौन सा है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना है कि द्वितीय रंग कौन सा है, जिसका ऑप्शन है नारंगी, लाल, पीला या नीला। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा नारंगी। तो द्वितीय रंग के अंतर्गत कौन सा आएगा फ्रेंड्स? नारंगी आएगा। तो इसका सही जवाब क्या है आपका? क है। ठीक है, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है छठवां नंबर का कि तटस्थ रंग कौन सा है, जिसका ऑप्शन है सफ़ेद, काला, नारंगी, पीला, लाल, नीला या हरा, पीला। तो फ्रेंड्स तटस्थ रंग अंतर्गत आता है सफ़ेद, काला, तो इसका सही जवाब होगा आपका क। तो तटस्थ रंग का कौन सा है फ्रेंड्स? तो सफ़ेद, काला है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने चौदह सातवां नंबर का सवाल है कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं? ठीक है, देखिए प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं? तो फ्रेंड्स प्राथमिक रंग या मुख्य रंग पूछता है तो ये होते हैं तीन। कितने होते हैं? प्राथमिक या मुख्य रंग तीन होते हैं। चलिए ऑप्शन देखते हैं। हरा, आसमानी, पीला, लाल, नीला, पीला, काला, सफ़ेद, भूरा, नारंगी, धानी, आसमानी। तो इसमें से जो प्राथमिक अथवा जो मुख्य रंग होता है फ्रेंड्स, तो आपका इसका सही जवाब होगा ख, लाल, नीला और पीला जो होता है आपका प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं। आपके सामने अगला नंबर आठवां नंबर का सवाल है कि कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? ऑप्शन है जल रंग, तैल रंग, एक्रेलिक रंग और पेस्टल रंग। तो फ्रेंड्स जो माध्यम जो होता है पारदर्शी का काम करता है वो रंग होता है तैल रंग। तो इसका सही जवाब होगा आपका ख, तैल रंग। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने नौवां नंबर का सवाल है कि सफ़ेद का विरोधी कौन सा रंग होता है? ऑप्शन है काला, नीला, आसमानी, नारंगी। तो फ्रेंड्स सफ़ेद का जो विरोधी रंग होता है काला होता है, तो इसका सही जवाब होगा क, काला रंग। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर दसवां नंबर का सवाल है कि लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? देखिए फ्रेंड्स इसको याद रखिए कि लाल रंग में यदि हम नीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग हमें प्राप्त होगा, जिसका ऑप्शन है बैगनी, आसमानी, नारंगी, भूरा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका बैगनी। यदि हम लाल रंग में नीला रंग मिलाते हैं तो हमें बैगनी रंग प्राप्त होता है। यह आपके सामने ग्यारहवां नंबर का सवाल है कि पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? तो फ्रेंड्स जिसका ऑप्शन है नारंगी बनेगा, धानी बनेगा, बैगनी बनेगा या आसमानी बनेगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका नारंगी। यदि हम पीले में पीले रंग में यदि लाल रंग मिलाते हैं तो हमें नारंगी रंग प्राप्त होता है।
यह आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, बारहवां नंबर का, कि द्वितीय रंग में कितने रंग होते हैं। जो दूसरा रंग द्वितीय रंग होता है फ्रेंड्स, कितने रंग होते हैं? तो इसका ऑप्शन है छः होगा, दो होगा, दस होगा या तीन होगा। तो फ्रेंड्स द्वितीय रंगों की जो संख्या होती है तीन होती है, तो इसका सही जवाब आपको होगा तीन। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? ऑप्शन है नीला होगा, सफ़ेद होगा, हरा होगा या धानी होगा। तो पीले रंग का सफ़ेद, सॉरी दोस्तों, पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है फ्रेंड्स? तो इसका सही जवाब होगा आपका क। तो पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है फ्रेंड्स? तो नीला होता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है सात होगा, आठ होगा, नौ होगा या दस होगा। तो इंद्रधनुष में फ्रेंड्स आपको पता होगा कि सात रंग होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका क। इंद्रधनुष में कितने रंग होंगे फ्रेंड्स? सात रंग होंगे। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कला शब्द किस भाषा का है? ऑप्शन है संस्कृति का है, हिंदी का है, फारसी का या पाली का है। तो कला जो शब्द है फ्रेंड्स आपका संस्कृति भाषा का है, तो इसका सही जवाब होगा आपका क। तो कला शब्द किस भाषा का है फ्रेंड्स? संस्कृति भाषा का है। चलिए अगले नंबर के सवाल को यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स। आपका सोलहवां नंबर का सवाल है, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? ऑप्शन है two B, H B, two H या एच। तो फ्रेंड्स देखिए जो यहाँ पूछा है कि किस पेंसिल से यदि हम बनाते हैं तो अधिक काला बनता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका क, टू बी से आपका क्या होता है अधिक काली रेखाएं बनती है, तो इसका सही जवाब होगा आपका टू बी। यहाँ बी से आप याद रख सकते हैं, काला मतलब होता है इंग्लिश ब्लैक, ब्लैक का यहाँ पे बी लिया गया है, ठीक है। तो टू बी से आपका अधिक काला रंग बनता है, ठीक है। चलिए आपका अगला नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है, ठीक है। हल्की किससे होगी? टू एच से, एच बी से या टू बी से या फोर बी से। देखिए बी का मतलब आपको ब्लैक बनाए हैं तो आपको ब्लैक कदम तो बनाना नहीं है, गाढ़ा आपको हल्का बनाना है। तो देखिए आपका इसका सही जवाब होगा टू एच। कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? तो टू एच होता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए? तो फ्रेंड्स आपका दिया है दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर या सात नंबर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका क। फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए हमें दो नंबर का ब्रश की आवश्यकता पड़ती है। आपके सामने उन्नीस नंबर का सवाल है कि बनावट बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होंगे, दो प्रकार के होंगे, तीन प्रकार के होंगे या छह प्रकार के होंगे। तो बनावट की दृष्टि से जो आलेखन होते हैं फ्रेंड्स आपके कितने प्रकार के होते हैं? तो चार प्रकार के। तो इसका सही जवाब आपका होगा उन्नीस का क होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है? केंद्रीय आलेखन, कोने का आलेखन, किनारे का आलेखन या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए छत के केंद्र का अलंकृत करना है तो उसमें केंद्रीय आलेखन की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
और फ्रेंड्स हम देखते हैं प्राविधिक कला के जो 20 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न है, अब प्राविधिक कला के देखते हैं अथवा में है, ठीक है, इसके पहले जो कराए हैं या उसको कीजिएगा, या आप प्राविधिक कला है आपका तो प्राविधिक कला के कीजिएगा। चलिए इसके बीसों महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखते हैं। पहला इसका है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। तो फ्रेंड्स समबाहु त्रिभुज का आप गणित पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि मैथ में पढ़े होंगे समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होती है और प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका क, साठ अंश। समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? साठ अंश का होता है। आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है कि संपूर्ण कोण होता है। फ्रेंड्स आपको संपूर्ण कोण पता होगा कि देखिए ऑप्शन है 360 अंश होगा, 120 होगा, 180 होगा या 60 होगा। तो संपूर्ण कोण कितना का होता है? तो 360 अंश को हम संपूर्ण कोण कहते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि समकोण कितने अंश का होता है। ठीक है, समकोण कितने अंश का होता है? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा समकोण कितने अंश को कहते हैं, जिसका ऑप्शन है नब्बे अंश होगा, पैंतालीस, साठ या एक सौ बीस। तो समकोण होता है आपको पता होगा, मैं पढ़ते हैं आप सभी को पता होगा समकोण कितने अंश का होता है, नब्बे अंश का होता है। आपका अगला सवाल जो पांचवा नंबर का है कि एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग होता है। तो फ्रेंड्स वर्ग के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है? 360 होता है। तो इसका सही जवाब होगा 360। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो अभी फ्रेंड्स बताएं आपको कौन सा होता है, तो इसका सही जवाब होगा टू बी। टू बी से यदि हम कोई रेखा बनाते हैं तो वह अधिक काली बनती है। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वर्ग की चारों भुजाओं की नाप होती है, चारों भुजाएं बराबर होगी, बड़ी छोटी होगी या आमने सामने बराबर होगा या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आपको अभी बताएं कि वर्ग की चारों भुजाएं, देखिए ये वर्ग होता है, वर्ग की जो चारों भुजाएं होती है आपस में बराबर होता है, इसका प्रत्येक कोण आपका नब्बे अंश का होता है। तो इसमें ऑप्शन देख रहे थे, इसका सही जवाब होगा कि चारों भुजाएं वर्ग की क्या होती है, बराबर होती है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है। तो जो मापनी होता है फ्रेंड्स उसमें पहले बड़े मुख्य भाग कौन से लिखा जाता है? तो उस पर आपको पहले जो होता है जीरो होता है, जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो एक दो तीन ऐसे स्टार्ट होता है। तो आपका स्केल देखे होंगे फ्रेंड्स, आप स्केल पे देखिएगा पहले जीरो से होगा, जीरो होगा, एक होगा, दो होगा, तीन, इस क्रम में होता है ना। इसमें मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग पर क्या लिखा होता है? तो जीरो लिखा होता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होता है? तो आपको फ्रेंड्स तो पता होगा कि एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए तो इसका सही जवाब होगा सौ सेंटीमीटर होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। आपके सामने ये दसवां नंबर का सवाल है कि वृत्त का आकार कैसा होता है? तो फ्रेंड्स ये जो होता है आपका, ये क्या होता है आपका वृत्त होता है। ऑप्शन में देखिए ये वृत्त है या ये त्रिभुज है, ये क्या है वर्ग है या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पूछा है वृत्त का आकार, तो इसका सही जवाब होगा क। ठीक है, ये क्या है आपका वृत्त का आकार का है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इनमें से कौन सा एक आयताकार है? ये आपका वर्ग है, ये वृत्त है, ये त्रिभुज है, ये आयत है। ठीक है फ्रेंड्स, सभी का ऑप्शन आपको बता दिए। देखिए इसमें पूछा आयताकार, तो इसका सही जवाब आपको कौन सा होगा? ग होगा। ये आपका एक क्या है? आयत है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि इनमें से कौन सा आकार त्रिभुज के आकार का होता है? यह ऑप्शन है, इसमें से आपका सही जवाब होगा त्रिभुज के आकार का कौन सा है, तो इसका सही जवाब होगा क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है तेरहवां नंबर का, रेखा किसे कहते हैं? ऑप्शन है दो बिंदुओं के बीच की दूरी को कहते हैं, या सीधी रेखा होती है, तीन बिंदुओं के बीच की दूरी होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो रेखा होती है ना, ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी है, जो दो बिंदु होते हैं ना इन्हीं से मिलकर रेखा बनती है। तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? रेखा कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा आपका क होगा। आपके सामने चौदहवां नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिक कोण है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए ऑप्शन है नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है कि साठ अंश से बड़ा लेकिन एक सौ बीस अंश से कम। तीसरा ऑप्शन है कि तीन सौ साठ अंश से छोटा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से अधिक, या उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड्स जो अधिक कोण होता है इसे हमेशा याद रखिएगा कि यह नब्बे अंश से बड़ा होता है लेकिन आपका एक सौ अस्सी अंश से छोटा होता है। देखिए थीटा का मतलब यहाँ कोण है, ठीक है, इसके बीच में होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा क। अधिक कोण का मतलब हुआ नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा जो कोण होता है उसे हम बोलते हैं अधिक कोण। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? ऑप्शन पहले पढ़ लीजिए फिर इसके बाद समझाते हैं। इसमें तीनों भुजाओं के अंतःकोण बराबर होते हैं, इसके तीनों भुजाएं छोटी बड़ी होती है, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स अभी आपको समबाहु त्रिभुज के बारे में बताया, समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती है और प्रत्येक कोण इसमें क्या होता है? बराबर होता है। इसमें तीनों भुजाओं के अंतःकोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो इसका सही जवाब आपका होगा क। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। अब यहाँ पर कहा कि एक सौ अस्सी अंश के कोण को क्या कहते हैं? ऑप्शन है कि सरल कोण या ऋजुरेखीय कोण कहते हैं, या अधिक कोण कहेंगे, या समबाहु कोण कहेंगे, या ये इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो एक सौ अस्सी अंश के कोण को हम कहते हैं सरल कोण कहेंगे या ऋजुरेखीय कोण कहते हैं। तो इसका सही जवाब आपका क होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वर्ग किसे कहते हैं? ठीक है, अभी वर्ग के बारे में बताएं कि वर्ग की चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है और वर्ग के जो प्रत्येक कोण होता है आपका नब्बे अंश को होता है। चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है ये होगा आपका, या जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती है, जिसकी दो भुजाएं बराबर होती है, या गोला होता है। तो वर्ग के बारे में क्या होता है? जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है। तो इसका सही जवाब आपका होगा क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे देखिए आप कि एक डेसीमीटर में कितनी सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन है दस सेंटीमीटर होगा, बीस सेंटीमीटर होगा, चालीस सेंटीमीटर होगा या तीस सेंटीमीटर होगा। तो फ्रेंड्स एक डेसीमीटर में आपका कितना सेंटीमीटर होता है, तो दस सेंटीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा क। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं। ऑप्शन है कि दस डेसीमीटर होगा या चालीस डेसीमीटर या बीस डेसीमीटर या पचास डेसीमीटर। तो एक मीटर में फ्रेंड्स कितना डेसीमीटर होता है, तो दस डेसीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा क। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है। ऑप्शन है वन एच का होगा या एच बी का होगा या अगर टू एच का होगा। तो फ्रेंड्स कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है, तो टू एच से बना जो पेंसिल से यदि टू एच पेंसिल से यदि कोई रेखाएं बनाते हैं तो वो हल्की होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपके बीस महत्वपूर्ण प्रश्न थे। अब चलिए और सभी प्रश्नों को देखते हैं। फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं खंड ख में। अब देखिए इसके निर्देश को पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है फ्रेंड्स, इसीलिए आपको प्रारंभ में आपको निर्देश बताएं, इसलिए कला में आप निर्देश को जरूर पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, अब देखिए खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का ही चित्र बनाना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीन प्रश्न दिया, एक ये दिया है, एक आलेखन का दिया, एक प्राविधिक कला का दिया है। तो इसमें से चाहे आप ये कीजिए, चाहे ये कीजिए, चाहे ये, इन तीनों में से किसी एक को ही करना है आपको, तीनों नहीं करना है। जो आप करना आपको करना है आपका तीस नंबर का रहेगा, इसमें से आपको तीनों में से कोई एक ही करना है। चलिए आपको प्राकृतिक दृश्य के बारे में बताते हैं कि आपका प्रश्न क्या बोर्ड के द्वारा वायरल किया गया है प्रश्न को। देखिए पहला का अ है, ठीक है, इसमें क्या है कि दिए गए ड्राइंग शीट पर बाईस गुणे अट्ठारह सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्रण कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसान का चित्र तथा आकाश में कुछ पक्षी, गांव की झोपड़ियां तथा कुएं के पास घास चरती एक गाय का चित्र बनाइए। ठीक है, चित्रांकन में वाटर कलर का पेस्टल रंगों का प्रयोग करें। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का भी ध्यान देना है। ठीक है फ्रेंड्स, यदि आप सही संरचना परिप्रेक्ष्य देंगे तो आपका दस नंबर पक्का, यानी दस नंबर उसमें मिलेगा। यदि संयोजन आपको सही से करेंगे तो आपको पाँच नंबर मिलेगा। सुसंगत रंगों का चयन करेंगे और प्रयोग करेंगे तो आपको दस नंबर का मिलेगा। और आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव यदि दिखाएंगे तो आपका पाँच नंबर मिलेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यदि प्राकृतिक दृश्य चित्रण में यदि आपको ये नहीं आता है तो इसके अलावा अथवा में एक और प्रश्न दिया है, चाहे ऊपर कीजिए चाहे इसको आपको करना है आलेखन में। देखिए ब का क्या है कि दिए गए ड्राइंग शीट पर सोलह गुणे बारह सेंटीमीटर के आयत में खिड़की के पर्दे के लिए एक इकाई वाला, ठीक है, लयबद्ध आलेखन चित्रित कीजिए जिसमें किसी भारतीय पुष्प कलियों एवं पत्तियों का सुंदर संयोजन का संयोजन हो। आलेखन में मछली का, देखिए यहाँ पे मछली का लयपूर्ण संयोजन हो। रंग योजना उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन संगति वाले जल रंगों का प्रयोग कीजिए। आलेखन में निम्न बिंदु पर विशेष ध्यान दीजिए। देखिए इकाई का मौलिकता यदि आप सही से दिखाते हैं तो आपको दस नंबर मिलेगा। उस पर लयात्मक रेखांकन करेंगे तो आपको पाँच नंबर मिलेगा और उत्तम रंग संगति उसमें भरेंगे आप तो दस नंबर और आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव उस पर रहेगा तो आपको पाँच नंबर, ठीक है। तो टोटल इस पर तीस नंबर, तो आपको दोनों में से कोई एक करना था। अब आपके सामने यदि ये भी प्रश्न आपको नहीं आता है तो आपको अथवा में दिया है प्राविधिक कला का, ठीक है। अब देखिए प्राविधिक कला के हम प्रश्नों को देख लेते हैं। निम्नलिखित पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन, देखिए पांच प्रश्न दिए, इनमें से आपको तीन ही प्रश्न करना है, ठीक है। सभी प्रश्नों के अंक समान है, यानी कि प्रत्येक प्रश्न का आपको कितने नंबर मिलेगा, दस नंबर मिलेगा। दूसरा है कि रचना में निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखा एवं अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट आपको बनाना है। रचना में रचनात्मक रेखाएं न मिटाएं, आपको बार बार मिटाना नहीं है। चौथे नंबर का है कि रफ कार्य श्वेत फुल फुलस्केप पेपर पर कीजिए, इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न करके दीजिए। आपका देखिए आपका क है, पाँच को प्रश्न है, पाँच में से आपको तीन सिर्फ करना, जो तीन को आपको आ रहा होगा उसको आप आंसर दीजिएगा। देखिए क पहला है कि दो असमान वृत्त क और ख की अनुस्पर्शी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं खींचिए, पहला प्रश्न ये है। दूसरा ख का है कि एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं क्रमशः चार सेंटीमीटर, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर है के अंतर्गत एक वृत्त की रचना कीजिए जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को स्पर्श करे, ठीक है। यह आपका दूसरा नंबर का है। तीसरा नंबर इसमें है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाइए जिसका प्रत्येक आधार कोण कितना हो, पचास अंश का हो, इसके अंतर्गत एक अर्धवृत्त की भी आपको रचना करना है, ये तीसरे नंबर का है। चलिए और प्रश्नों को देखते हैं। अगला आपका है कि किसी चतुर्भुज क ख ग घ के क्षेत्रफल के बराबर त्रिभुज की रचना आपको करना है। अंगा एक मापनी खींचिए जिसमें दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर एक मीटर की दूरी प्रदर्शित करती है एवं जिसमें मीटर तथा डेसीमीटर पढ़े जा सके। मापनी का निरूपण भिन्न ज्ञात कीजिए, मापनी पर तीन मीटर छः डेसीमीटर की दूरी प्रदर्शित कीजिए। तो देखिए आपको पांच प्रश्न था, पांच में से आपको तीन करना था। आपका अगला आता है खंड ग। अब देखिए इसका भी निर्देश आपको पढ़ना जरूरी है, ठीक है। सभी प्रश्न का निर्देश आपको जरूर पढ़ना चाहिए फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे क्या है, इस प्रश्न के दो भाग हैं, क है और ख है। इन दोनों में से दोनों भागों की चित्र बनाना अनिवार्य है, यानी क और ख में से आपको चित्र बनाना है। देखिए आपका क है क में क्या कर रहा है, पूरा क का पहले यहाँ प्रश्न दिखाते हैं आपको, क का पढ़कर समझाते हैं कि आपको करना क्या है बोर्ड के एग्जाम में। क है कि निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए। आप क्या करें, देखिए इसको पकड़िएगा, सिर्फ आपको एक ही बनाना है। यह भी ध्यान देना है कि चित्र की माप जो है पंद्रह सेंटीमीटर से कम आपको नहीं रखना है। देखिए यहाँ पे आपको दिया है कि पत्तियों सहित आम होना चाहिए, इसको बनाइए आप। इसमें पत्तियों सहित अनार हो, पत्तियों सहित मूली हो या लौकी, तो ये चार है, चार में से किसी एक का ही आपको चित्र बनाना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आपको ध्यान क्या देना है कि चित्र में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देना है आपको। पहला है कि रेखा षष्ठ होगा तो आपको चार नंबर मिलेगा उस पर, आकृति का अनुरूपता सही रहेगा तो आपको छः नंबर मिलेगा उस पर, यानी छः चार दस नंबर हो जाएगा। आपका अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से किसी एक, देखिए इसको पकड़ेंगे, एक का स्मृति चित्र पेंसिल के माध्यम से बनाइए, चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम आपको नहीं रखना है। आपको क्या करना है कि आपको एक चित्र ही बनाना है। अब देखिए आपके सामने ये है कि सुराही बनाइए, खुला छाता बनाइए, कप और प्लेट बनाइए, जग बनाइए। इन चारों में से आपको सिर्फ एक ही चित्र बनाना है। और बनाते समय आपको किन बातों का ध्यान देना है कि चित्र में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देना कि रेखा श्रेष्ठों बनाएंगे तो चार अंक मिलेगा, आकृतिक अनुरूपता यदि सही रहेगा आपका तो उस पर छः अंक मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये आपका चित्रकला का, ठीक है, आपका चित्रकला का पूरा पेपर था जो बोर्ड के द्वारा आपको वायरल किया गया। इस पेपर को देख के जितने भी बताएं इसी को आप बार बार प्रैक्टिस कर लीजिए। आपकी कला के पेपर में इन्हीं में से आपके टोटल प्रश्न फंसेंगे और सत्तर में सत्तर आप आसानी से ला सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो आपको कुछ समय के बाद अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स।